Hello friends, welcome to our next video of P H D entrance test previous year question paper discussion about environment science subjects. तो ये PhD entrance exam का जो क्वेश्चन पेपर है वो दो हज़ार इक्कीस का है, बिल्कुल ही लेटेस्ट है और यहाँ पर एनवायरनमेंट साइंस को हमने उठाया है और इसमें हम पूरे सौ क्वेश्चन को डिस्कस करने वाले हैं, जैसा कि हमने पिछले जूलॉजी के वीडियो में किया है। तो इस वीडियो को भी आप एंड तक देखिएगा और इस वीडियो में पचास क्वेश्चन Research Methodology के रहेंगे, पचास आपके सब्जेक्ट के। इससे आपको ये भी पता लगेगा कि हर सब्जेक्ट का Research Methodology अलग अलग आता है साइंस में, तो उसका डिफरेंस क्या है। देखिए, अगर आप सब्जेक्ट के साथ जब Research Methodology का पेपर देते होंगे तो उसमें कुछ अलग क्वेश्चन आते हैं, लेकिन जो Research Methodology हम नेट का पढ़ते हैं वो थोड़ा अलग होता है। तो हम इसको इससे समझ सकते हैं। तो वीडियो को एंड तक देखिएगा, चैनल पर नया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। एंड दोस्तों, अगर आपको इसका previous year question paper चाहिए तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया जा रहा है, आप इसको ले सकते हैं, आप इसको आराम से रीड कर सकते हैं। वहाँ पर आपको जो भी क्वेश्चन पेपर हैं सब सब्जेक्ट के अलग अलग Research Methodology के साथ दिए गए हैं। ठीक है, तो यहाँ पर इस सब्जेक्ट के अलावा और भी सब्जेक्ट अवेलेबल हैं जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। हम क्वेश्चन पर बढ़ते हैं और आपको एक एक क्वेश्चन का जवाब देते हैं। पहले सब्जेक्ट रिलेटेड जो है उससे क्वेश्चन है। तो देखिए, यहाँ पर क्वेश्चन पहला है कि National River Conservation Plan N R C P implemented for abatement of pollution in identified stretches of river excluding those in basin of. तो राष्ट्रीय नदी संरक्षण परियोजना जो है इसको नदियों के चिन्हित हिस्से को प्रदूषण के उपशमन के लिए लागू किया गया है। कौन सी नदी? ब्रह्मपुत्र, गंगा, महानदी या यमुना। इसमें से ऑप्शन आपका सही होगा बी, इसमें गंगा नदी जो है वो सही ऑप्शन है। भारत का सबसे पुराना बांध मतलब the oldest dam in India, तो कौन सा होगा? भाखड़ा नांगल, हीराकुंड या फिर तुंगभद्रा या कालानई। ये कालानई तमिलनाडु में है, बाकी कर्नाटक, उड़ीसा, पंजाब ये दिया गया है। तो इससे आपको एक क्वेश्चन और तैयार हो जाता है कि ये बांध कहाँ पर है। तो इसका आंसर आपका होगा डी, जो है कालानई बांध, ये तमिलनाडु में जो है, ये भारत का सबसे पुराना बांध है। ठीक है, डी ऑप्शन। अगला क्वेश्चन है which of the following is not a cause of sea level rise. निम्नलिखित में से कौन समुद्र के स्तर में वृद्धि का कारण नहीं है? Ice melt, increasing gulf stream और सिंकिंग लैंड या फिर वार्मिंग वाटर। तो इसमें से जो इंक्रीजिंग गल्फ स्ट्रीम है ये समुद्र के स्तर बढ़ने का कोई कारण नहीं है। The Love Canal tragedy is linked to the history of, मतलब कि जो लव कैनाल ट्रेजेडी है वो आ, किस इतिहास से जुड़ा है? अमेरिका के, कनाडा के, फ्रांस के, यूनाइटेड किंगडम के। तो किसके इतिहास से? ये अमेरिका के इतिहास से जुड़ा हुआ है। ठीक है, एपिको आंदोलन, अपिको आंदोलन दक्षिण भारत में वन संरक्षण में हुआ था। तो the forest conservation in the southern India took place, ये कब हुआ था ये पूछा जा रहा है। उन्नीस सौ बहत्तर, उन्नीस सौ तिहत्तर, उन्नीस सौ तिरासी या उन्नीस सौ छियासी। इसमें कौन सा ऑप्शन? तो इसमें उन्नीस सौ तिरासी में ये हुआ था। ठीक है, कब हुआ था? ये हुआ था उन्नीस सौ तिरासी में। सी ऑप्शन आपका सही है।
अगला क्वेश्चन है, सेल्वस प्रकार के वन पाए जाते हैं। The selvous types of forest are found in, ये कहाँ पाए जाते हैं? अमेजन बेसिन में, ब्राजीलियन हाईलैंड में, या कांगो बेसिन में, या फिर ओरिनोको बेसिन में। कहाँ पाए जाते हैं? तो ये पाए जाते हैं आपका अमेजन बेसिन में, ठीक है। जो अमेजन बेसिन्स हैं वहाँ पर ये पाए जाते हैं। फर्स्ट ऑप्शन इसमें सही है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है सातवां, characteristics that allow living organism to survive in the condition of its habitat is. वह कंडीशन या वह कैरेक्टरिस्टिक्स जो जीवित जीवों को अपने आवास की स्थिति में, मतलब हैबिटेट की स्थिति में जीवित रहने की अनुमति देती है, तो वो क्या है? एसिलिमेटेशन टाइजेशन है, या एडाप्टेशन है, या एडाप्टिव वेरिएशन, या एडजस्टमेंट। इसमें से क्या हो सकता है? तो ये आपका एडाप्टेशन हो सकता है। एडाप्टेशन हर जीव में होता है, जहाँ कोई जीव रहने लगता है वो वहाँ एडाप्ट हो जाता है, वहाँ की क्लाइमेट्स और वहाँ के रहन सहन जो भी है सब कुछ। आप भी अगर कहीं ठंडे प्रदेश में चले जाएँ तो अडॉप्टिव होने में आपको टाइम लगेगा, तो आपको परेशानी होगी। लेकिन जो वहाँ पर ऑलरेडी रह रहे हैं ठंडे प्रदेश में, उनको वो अडॉप्ट कर लेते हैं, बहुत पहले से रह रहे हैं, तो यही कहा जाता है एडाप्टेशन। तो इससे जो है आपको जो हैबिटेट है उसमें रहने की ये अनुमति देती है, यही विशेषता है एडॉप्टेशन की विशेषता। आठवां क्वेश्चन, लेस्ली मैट्रिक्स, इसको कहते हैं लेस्ली मॉडल भी कहते हैं, यह किससे रिलेट करता है? बिहेवियरल इकोलॉजी से, कम्युनिटी इकोलॉजी, लैंडस्केप इकोलॉजी या पॉपुलेशन इकोलॉजी। तो इसमें से आपका जो पॉपुलेशन इकोलॉजी है इससे ये लेस्ली मैट्रिक्स रिलेट करता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है आ, ये है disequilibrium theory of ecological succession is given by. तो डिसइक्विलिब्रियम थियरी जो है वो किसके द्वारा दी गई थी? ये एफ ई एल क्लेमेंट या एस सी कॉवेल्स या फिर ई इगलर या फिर एच ए ग्लेसन, किसके द्वारा दी गई थी? तो ये दी गई थी आपका जो है एच ए ग्लेसन के द्वारा, ठीक है। Lotka Volterra equation is the most closely related to, environments में ये बहुत पूछा गया था, जो एम एस सी किए होंगे या फिर जिसका एम एस सी स्पेशलाइजेशन रहा होगा। लोटका वोल्टेरा समीकरण सबसे निकट से संबंधित किससे है? कॉमेंसलिज्म या कंपटीशन या म्यूचुअलिज्म या प्रेडेशन। तो इसमें से जो डी ऑप्शन सही है वह है म्यूस प्रेडेशन, ये प्रेडेशन से संबंधित है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है the process of vernalisation is practised in. Vernalisation का प्रोसेस जो है वो अभ्यास किया जाता है किसमें? तो cold countries, sub tropical countries, tropical countries या वार्म कंट्रीज। तो इसमें जो आपका कोल्ड कंट्रीज है उसमें वर्नलाइजेशन is practised, ठीक है।
अब इसके बाद अगला क्वेश्चन है, कोरियोलिसिस बल के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? Which one of the following statement about the Coriolis force is not correct. अब इसमें चार ऑप्शन दिए गए। It deflects the wind wind to the right direction in the northern hemisphere, मतलब यह हवा को सही दिशा में विक्षेपित करता है उत्तरी गोलार्ध में, यह दक्षिणी गोलार्ध में हवा को सही दिशा में विक्षेपित करता है, डिफ्लेक्ट करता है। और अगला क्वेश्चन, अगला ऑप्शन है यह भूमध्य रेखा पर अनुपस्थित है, यह ध्रुवों पर अधिकतम है। तो चारों में से कौन सा ऑप्शन सही है? इसमें जो है ऑप्शन आपका बी वाला सही है, यह दक्षिणी गोलार्ध में हवा को सही दिशा में क्या करता है, डिफ्लेक्ट करता है, ये आपका बी ऑप्शन सही है। अगला क्वेश्चन है thirty number, what is the height range of cirrus cloud in tropical region. तो ट्रॉपिकल रीजन में ये जो क्लाउड्स होते हैं सीरस क्लाउड, इनकी ऊंचाई सीमा क्या होती है? Below six thousand five hundred feet या six thousand five hundred to twenty five thousand feet या twenty thousand to sixty thousand feet या एबो सिक्सटी थाउजेंड। चारों में से कौन सा ऑप्शन सही हो सकता है? तो ये ट्वेंटी से सिक्सटी थाउजेंड के बीच में होता है, ठीक है, ये सी ऑप्शन आपका सही है, ठीक है। तो फोर्टीन नंबर क्वेश्चन है अगला, which one of the following is not a reason for environment destructions. Environment destruction के लिए इनमें से कौन कारण नहीं है? तो देखिए, inequitable consumption of resources, over population, unequal access to resources, ये इन्वायरमेंट डिस्ट्रक्शन के कारण हैं, लेकिन ग्लोबल वार्मिंग कारण नहीं है, ठीक है। ग्लोबल वार्मिंग इन्वायरमेंट डिस्ट्रक्शन का कारण नहीं है, ठीक है। तो पहला ऑप्शन इसमें आपका सही होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, what do you understand by the term roaring forties. गर्जन चालीसा पद से आप क्या समझते हैं? ठीक है, a dangerous river of China, biggest waterfall in the world, major current of the Atlantic Ocean, the westerly winds. कौन सा ऑप्शन इसमें हो सकता है? तो जो आंसर की में है वही क्वेश्चन आपको बता रहे हैं, अगर कहीं त्रुटि होगी तो आप बताइएगा। डी ऑप्शन इसमें सही दिया गया है, the westerly winds. Sixty number question, identify from the following which is not a measure of human development. Consumer expenditure, health care facilities, life expectancy expectancy and literacy rate. इसमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो निम्नलिखित में से कौन सा मानव विकास का मापक नहीं है, नहीं है कहा गया है, तो ये उपभोक्ता व्यय होगा, मतलब consumer expenditure is the right option. अगला क्वेश्चन है, लिंकन्स जो इंडेक्स मेजर है वो क्या हो सकता है? लिंकन इंडेक्स मेजर, इसमें से population density, population mortality rate या पॉपुलेशन नेटलिटी रेट या पॉपुलेशन साइज, इसमें से आपका जो डी ऑप्शन है पॉपुलेशन साइज, यही जो है लिंकन इंडेक्स मेजर है। अगला question, which law states that the specific heat of a gas remain constant at all temperatures and pressures? Boyle's law, Charles law, Joule's law and यहाँ पर रेग्नॉल्ट का लॉ जो है, इनमें से चारों में से आपका ऑप्शन डी ही सही होगा, रेग्नॉल्ट्स लॉ, ठीक है।
यह जो रूल है कहता है कि गैस की जो विशिष्ट ऊष्मा है सभी तापमानों और दबावों दबावों पर स्थिर रहती है। अगला question nineteen, the point just vertically below the observer's position in celestial sphere is called. मतलब कि आकाशीय गोले में जो ऑब्जर्वर्स है उसकी स्थिति के ठीक नीचे का बिंदु क्या कहलाता है? तो ये सेलेस्टियल पॉइंट या नादिर या फिर पोल या जेनिथ, इसमें से क्या कहा जाएगा? तो ये जो है आपका नादिर कहलाता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है which of the following statement about global position system is not correct. अब ग्लोबल पोजीशन सिस्टम के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? तो इसमें से अगर आप थोड़ा पढ़ेंगे तो ज़्यादा टाइम लगेगा, लेकिन आप पढ़िएगा, हम आपको आंसर बता देते हैं कि सी इसमें सही ऑप्शन है जो दिया गया है। मतलब कि किसी एक उपग्रह द्वारा किसी वस्तु का स्थिति वस्तु की स्थिति बिल्कुल निर्धारित की जा सकती है। ये जो है ग्लोबल पोजीशन सिस्टम में करेक्ट नहीं है। ठीक है, the position of an object can be exactly determined by any one satellite. तो ये जो है गलत ऑप्शन गलत दिया गया है, इसलिए ये सही ऑप्शन है। ठीक है, जी पी एस में ये करेक्ट नहीं हो सकता है। अगला क्वेश्चन है कि which of the following satellite statement which of the following statement is not correct. इसमें से कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट नहीं है? तो इसमें जो करेक्ट स्टेटमेंट नहीं है वो भी सी ऑप्शन है, dew concentration below five P P M is ideal for the growth of fish. मतलब पाँच पी पी एम से नीचे डी ओ में डी ओ एकाग्रता मछली के विकास के लिए आदर्श है। ठीक है, अब इसको आप सी ऑप्शन चूज करें। ठीक है, अब यहाँ पर अगला क्वेश्चन जो है वो है green chemistry means reactions that, मतलब कि जो ग्रीन केमिस्ट्री है इसका अर्थ अभिक्रियाओं से है कि अब दैट क्या होगा, are related to the depletion of ozone layer, produce colour during reaction, reduce use and production of hazardous chemical, या study the reactions in plant. इसमें से जो आपका reduce use and production of hazardous chemical है ये होगा, ग्रीन रिएक्शन का अर्थ इससे है। अगला question, which of the following order of green house gases green house gases is correct based on global warming potential. ये अभी नेट में भी क्वेश्चन आया था, यूजीसी नेट एनवायरनमेंट साइंस का जो था उसमें ये क्वेश्चन आपका पूछा गया था और कई बार ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है, तो आप इस पर ध्यान दीजिएगा। इसका जो राइट ऑप्शन होगा वो सी है। ठीक है, पहले सी एफ सी है, फिर एन टू ओ एंड फिर C H four and C O two. ठीक है, सबसे छोटी जो है वो सी ओ टू है, उससे बड़ा सी एच फोर है मतलब मीथेन है, फिर एन टू ओ है, फिर उसके बाद क्लोरोफ्लोरोकार्बन है। ठीक है, सबसे ऊपर सी एफ सी एंड सबसे नीचे C O two. C option यहाँ पर सही बताया गया है। अगला क्वेश्चन है the slash and burn agriculture is known by different names in different part of the country, which among the following name is not correctly matched with its respective country. Slash and burn कृषि को देश के विभिन्न हिस्सों में अलग अलग नामों से जाना जाता है और निम्नलिखित में से कौन सा नाम अपने संबंधित देश से सही ढंग से मेल नहीं खाता है। यहाँ पर कोनुको एंड वेनेजुएला में और एंड वियतनाम में लडांग एंड मैक्सिको में मिल्पा, ब्राज़ील में रोका। अब देखिए ये एक प्रकार की कृषि होती है, इसको ध्यान देखिएगा। तो यहाँ पर जो चौबीस का ऑप्शन आपका सही होगा वो ऑप्शन बी आपका सही है, लडांग इन वियतनाम। ठीक है, बी ऑप्शन सही है। अगला क्वेश्चन है as per ministry of Jal Shakti, Jal Shakti mission जो है वो इसी मिनिस्ट्री के तहत आता है। तो as per the ministry of Jal Shakti based on agro climatic features particularly soil types, climate including temperature and rainfall and its variation and water resources availability, India is broadly divided into how many zones. देखिए हिंदी में भी दिया गया है कि जो जल शक्ति मंत्रालय के अनुसार कृषि संबंधी विशेषताओं, विशेष रूप से मिट्टी के आकार, तापमान और वर्षा सहित जलवायु और इसकी विविधता और जल संसाधनों की उपलब्धता के आधार पर भारत को मोटे तौर पर कितने क्षेत्रों में विभाजित किया गया है। तो इसमें जो विभाजित किया गया है वो आपका पंद्रह क्षेत्र जो हैं उसमें विभाजित किया गया, फिफ्टीन, बी ऑप्शन करेक्ट है। अगला क्वेश्चन है in which type of chromatography the stationary phases is held in a narrow tube and the mobile phase is forced through its under pressure. तो इसमें जो है आपका चार ऑप्शन दिए गए हैं। चारों ऑप्शन में पहला कॉलम क्रोमेटोग्राफी है, gas chromatography, liquid chromatography and planar planar chromatography है। तो इसमें जो ऑप्शन आपका ए वाला है कॉलम क्रोमेटोग्राफी, यही सही है। ट्वेंटी सेवन क्वेश्चन है as per I U P A C a process of contact and adhesion whereby the particles of a dispersion form larger to size cluster is called, larger size cluster called. अब इसमें ऑप्शन दिया गया है agglomeration, coagulation, flocculation and sedimentation. तो चारों में से जो ऑप्शन सही है वो सी है, फ्लॉकुलेशन। ठीक है, सी ऑप्शन यहाँ पर सही है। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन है a series of three coloured gases, a series of three coloured gas plates of equal thickness are placed in a light beam. Each sheet absorb one quarter of the light incident upon it. What is the intensity of the light transmitted by the third glass plate? अब देखिए थोड़ा सा लैब का हो गया क्वेश्चन। ठीक है, तो यहाँ पर जो समान मोटाई की तीन रंगीन कांच की प्लेट प्लेटों की एक श्रृंखला को एक प्रकाश पुंज में रखा गया। प्रत्येक सीट उस पर आपतित प्रकाश के एक चौथाई भाग को अवशोषित कर लेती है। तीसरी कांच की प्लेट द्वारा प्रेषित प्रकाश की तीव्रता क्या है?
तो ये थोड़ा सॉल्व करने का क्वेश्चन है, लेकिन जो ऑप्शन यहाँ पर बताया गया है अट्ठाईस का, वो बताया गया है आपको बी ऑप्शन, मतलब बयालीस पॉइंट वन नाइन परसेंट। अगला question, which of the following compound does not absorb light in the U V visible spectrum. मतलब कि निम्नलिखित में से कौन सा यौगिक जो होगा, कंपाउंड होगा, वो यूवी विजिबल स्पेक्ट्रम में प्रकाश को अवशोषित नहीं करता है। इसमें एस्पिरिन हो गया, क्लोरल हाइड्रेट या पैरासीटामॉल या फिर फेनो फेनोबार्बिटोन, ठीक है, फेनोबार्बिटोन है। तो इसमें जो है ऑप्शन आपका उनतीस में बी वाला सही होगा, क्लोरल हाइड्रेट, ठीक है। अगला क्वेश्चन है thirty, which one of the following properties of carbon is perhaps the least important to a pharmacist. अब इसमें से कौन सा ऑप्शन इसमें आपका सही होगा, ये थोड़ा ध्यान दे के आप पढ़ेंगे तो आपको आंसर इसमें निकलेगा। अब इसको पढ़ने में बहुत समय लग जाएगा, हमें बताना है आंसर ही, तो इस आंसर को देखते हैं। तीस का आंसर जो होगा वो ए होगा, जो आंसर की में दिया गया है। Number of allotropes of carbon are now familiar. शुरुआत में केवल हीरा और ग्रेफाइट जाना जाता था, हालांकि हाल ही में बकमिनिस्टर फुलरिन ऑफ ग्रेफेम की भी सूचना मिली है। तो ए ऑप्शन यहाँ पर सही है। तो जो नेक्स्ट क्वेश्चन है उसको देखते हैं thirty one, which of the following chemical processes result degradation of unsaturated fatty acid resulting fats and oil to taste and smell rancid. मतलब कि निम्नलिखित में से किस रासायनिक प्रक्रिया के परिणाम स्वरूप असंतृप्त अवस्था असंतृप्त वसा अम्लों का क्षरण होता है, जिसके परिणाम स्वरूप वसा और तेल स्वाद और गंध में बासी हो जाते हैं। ब्रोमिनेशन, हाइड्रेशन, हाइड्रोजनेशन या ऑक्सीडेशन। तो इसमें जो ऑप्शन आपका सही है वो है डी ऑक्सीडेशन, ठीक है। Thirty two number question, the phenomenon of occurrence of additional species found in the ecotone और transitional zone between adjoining ecosystems is called. तो इसमें कुलिज प्रभाव है, एज इफेक्ट है, रैमन इफेक्ट है एंड रूट इफेक्ट है। तो चारों इफेक्ट में से जो ऑप्शन आपका सही होगा वो बी है, it's effect, ठीक है, बी ऑप्शन इसमें सही है। अगला क्वेश्चन देखते हैं thirty three, which of the following are correctly matched with respect to agriculture revolution. इनमें से जो करेक्ट मैच करता है एग्रीकल्चर रिवोल्यूशन से वो आपको चूज करना है एंड इसके लिए आपको ये कूट दिए गए हैं, इसी में से चूज करना है। इस तरह के क्वेश्चन आपको नेट में लगभग सिक्सटी परसेंट क्वेश्चन ऐसे ही मिलेंगे, इसीलिए बहुत टाइम लग जाता है उसको रीड करने में। एक तो सी बी टी टेस्ट होता है तो बार बार माउस को इधर उधर करो तो बहुत दिक्कत होती है। तो इसमें जो ऑप्शन आपका सही है वो है बी, मतलब कि दो और तीन, एक पिंक रिवोल्यूशन जो पोल्ट्री से है एंड तीसरा रेड रिवोल्यूशन जो प्रोडक्शन से है, ठीक है। अब इस पर आपको अच्छे से ध्यान दे देना है, दो ही यहाँ पर करेक्टली मैच्ड हैं।
अगला क्वेश्चन है, जो हमारा इन्वायरमेंट तक चैनल है उस पर हम इन सभी क्वेश्चन को अपलोड करते हैं हिंदी में और इंग्लिश में भी बताते हैं। तो अगर आप उससे जुड़ना चाहते हैं तो जुड़ जाइएगा, इन्वायरमेंट के लिए खास करके वो चैनल हमने बनाया है इन्वायरमेंट तक के नाम से। थर्टी फोर नंबर क्वेश्चन है कि the species through insignificance in number determine the existence of many other species in a given ecosystem, such species is known as. तो इस टाइप की स्पीसीज को क्या कहते हैं, जो कि संख्या में, जो प्रजातियां हालांकि संख्या में नगण्य हैं, किसी दिए गए पारिस्थितिकी तंत्र में कई अन्य प्रजातियों के अस्तित्व को निर्धारित करती हैं। तो ये जैसे कि करिश्माई स्पीसीज हैं या फिर इंडिकेटर स्पीसीज हैं, की स्टोन या अम्ब्रेला स्पीसीज। तो इसमें से जो सी है की स्टोन स्पीसीज, ये आपको चूज करना है, ये ऑप्शन सही है। थर्टी फाइव नंबर क्वेश्चन है, a housewife ingest a housewife ingest a rodenticide white powder accidentally. She is brought to hospital where the examination shows generalized flaccid paralysis and an irregular pulse. Electrocardiogram shows multiple ventricular ectopies, generalized changes with S T T. Serum potassium is two point five M E cube per liter and the most likely ingested poison is. अब यहाँ पर यहाँ पर जो बताया गया इसमें सबसे अधिक जो संभावित रूप से खाने वाला जहर है जहर है उसी को आपको बताना है कि कौन सा जहर वो संभावित है कि इस ने खाया होगा या इंजेस्ट किया है। तो इंजेस्ट का मतलब ये है कि खाना, ठीक है। इंजेक्शन आपके इस ये शब्द जो है उसमें आता है, जो आप डाइजेशन पढ़ेंगे तो उसमें इंजेक्शन ही है कि कुछ चीज़ को आप खा रहे हैं, तो इसमें कहा जाए कि कौन सा खाया होगा। तो ऑप्शन इसमें से दिए गए हैं थर्टी फाइव नंबर में आपका बी ऑप्शन इसमें सही है, बेरियम कार्बोनेट का ज़्यादा संभावना बेरियम कार्बोनेट की है। अगला question, Anand Chakrabarti received the first U S patent for a G M entity, the entity was. मतलब आनंद चक्रवर्ती को जी एम इकाई के लिए पहला यू एस पैटेंट प्राप्त हुआ। इकाई कौन सी थी? तो a transgenic mouse expressing growth hormone gene, cloned E coli या Pseudomonas engineered to degraded petroleum, the gold fish. इस चारों में से कौन सा ऑप्शन सही हो सकता है? तो इसमें सी ऑप्शन आपका सही हो सकता है, Pseudomonas engineer to degrade petroleum, ठीक है। अगला क्वेश्चन है thirty seven, quality of an ecosystem can be judged using. जो इकोसिस्टम की क्वालिटी है उसको आ, मापा जा सकता है इनमें से किसका प्रयोग करके? बायो रिमेडिएटर, बायो इंडिकेटर या डिकम्पोजर या प्रेडिटर। तो इनमें से बायो इंडिकेटर जो है वो सही ऑप्शन है, इसका प्रयोग करके इसे मापा जा सकता है। अगला क्वेश्चन है thirty eight, thirty eight question जो है, Biacore is use to detect ligand binding to a target.
What is the name of the phenomenon used in the this detection procedure. इसमें जो फिनोमिनन यूज्ड हुआ है उसका नाम बताना है। Electron spin resonance, nuclear magnetic resonance, scintillation, proximate assay, surface plasmon resonance. तो इसमें से जो ऑप्शन आपका सही होगा वो है सरफेस प्लाज्मोन रेजोनेंस। ठीक है, डी ऑप्शन आपका सही है। अब अगला क्वेश्चन है thirty nine, ecological restoration is the process of rebuilding a degraded ecosystem till, मतलब पारिस्थितिकी पुनर्स्थापन एक अवक्रमित पारिस्थितिकी तंत्र के पुनर्निर्माण की प्रक्रिया है। जब तक ये चार आपके पास पॉइंट है, it become free of disturbance, it become pollution free and provides solace to the people. उसके बाद it start providing some ecosystem services, its structure and function are restored. देखिए जिसको दिक्कत होगी वो हिंदी को भी देख सकता है, जिसको हिंदी में दिक्कत है वो इंग्लिश को अपना पढ़ सकता है। इसलिए हमने ऐसे पेपर्स को उठाए हैं जिसमें कि दोनों लैंग्वेज है, ना हमको हिंदी वाले कुछ बोले ना इंग्लिश वाले, क्योंकि बहुत दिक्कत होती है कि सब लोग यही कहते हैं कि आप हिंदी में इंग्लिश में हिंदी में। वैसे तो साइंस का जब आप स्टूडेंट हैं तो इंग्लिश पे आपको ध्यान देना जाना चाहिए, क्योंकि आगे अगर आपको जाना है तो इसी से जाना है। ठीक है, तो इसमें से जो ऑप्शन आपका सही है थर्टी नाइन का वो डी है, its structure and function are restored. And the next of question is the text a revised survey of the forest type of India is written by, मतलब text a revised survey of the forest types of India किसके द्वारा लिखा गया है। अब ये किसके द्वारा लिखा गया है, तो इसमें चार ऑप्शन जो हैं उसमें से जो आपका ए ऑप्शन सही है, H G Campion and S K Seth, S K Seth, H G Campion और एस के सेठ के द्वारा a revised survey of the forest types of India ये लिखा गया है। Thick lenses give colour image due to, जो मोटे लेंस होते हैं वो किसके कारण रंगीन चित्र देते हैं, तो ये जो देते हैं वो आपका डिस्पर्सन के कारण देते हैं, फैलाव के कारण जो है वो रंगीन चित्र देते हैं। अगला क्वेश्चन है who is considered as father of G I S. ठीक है, who is considered as father of G I S, G I S का जनक किसे माना जाता है, तो इसमें जो ऑप्शन है डी वही आपका सही ऑप्शन है, R F Tomlinson. R F Tomlinson जो है वो फादर ऑफ जी I S है। एंड अगला क्वेश्चन है फोर्टी थ्री नंबर का, nuisance growth of aquatic plants and bloom forming algae is natural waters is generally due to high concentration of, तो मतलब जलीय पौधों और इसके खिलने वाले जो शैवाल की उपद्रव वृद्धि प्राकृतिक जल है जो आमतौर पर उच्च सांद्रता के कारण होती है, वो कैल्शियम, कार्बन, फास्फोरस, सल्फर इसमें से क्या हो सकता है।
तो इसमें जो सही ऑप्शन है वो है फास्फोरस, ठीक है, फास्फोरस मतलब सी ऑप्शन आपका सही है। फोर्टी फोर नंबर क्वेश्चन देखते हैं, the active chemical drug reserpine is obtained from. इसमें एट्रोपा, दतूरा, पपावर एंड रावोल्फिया है। तो जो एक्टिव रासायनिक औषधि या केमिकल ड्रग रिजर्पाइन है ये प्राप्त किया जाता है राउल्फिया, राउल्फिया से, ठीक है, ये ऑप्शन आपका सही है। Forty five number question, one of the world most problematic aquatic weed called as terror of Bengal is azolla और या फिर इकोमिया या ट्रोपा या वोल्फिया। इसमें से जो इकोमिया है यही ऑप्शन आपका सही होगा, ठीक है, इसे आप टेरर ऑफ बंगाल कहते हैं। अगला क्वेश्चन है जो the process by which an originally homogeneous earth developed a dense core and a light crust is called accretion, मतलब कि एक्रीशन, कंप्रेशन, डिफरेंशिएशन या मेटामॉर्फिज्म। इसमें से जो ऑप्शन आपका सी है डिफरेशन डिफरेंशिएशन, यही सही ऑप्शन है, ठीक है। फोर्टी सेवन है the asthenosphere is cool and strong, cool and weak, hot and strong, hot and weak. तो चारों ऑप्शन में से आपका जो डी ऑप्शन है हॉट एंड वीक यही होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है metho methanogenic methanogenic bacteria are not found in activated sludge, bottom of water logs, paddy fields, gobar gas plant, rumen of cattles. तो अड़तालीस का जो ऑप्शन आपका सही होगा वो है ए, ठीक है, activated sludge. Which of the following alcoholic drinks is produced without distillation. तो कौन सा जो अल्कोहलिक ड्रिंक्स है वो आ, बिना डिस्टिलेशन के प्रोड्यूस होता है, मतलब निर्मित होता है, जैसे कि ब्रांडी है, रम है, विस्की है, वाइन है, चारों में से कौन है? तो जो वाइन है, वाइन जो है वो विदाउट डिस्टिलेशन प्रोड्यूस होता है, ठीक है। अगर तो अब लास्ट क्वेश्चन है सब्जेक्ट वाला, big holes in Swiss cheese are made by. Big hole मतलब स्विस चीज़ में बड़े छेद किसके द्वारा बनाए जाते हैं? तो bacterium producing a large amount of carbon dioxide, bacterium then produce methane gas, fungus that releases a lot of gases during its metabolic activities, या फिर मशीन ड्रिलिंग। तो इनमें से ऑप्शन कौन आपका सही हो सकता है? तो ये आपका bacterium producing a large amount of carbon dioxide, ठीक है, ये ऑप्शन आपका सही होगा पहला वाला। तो पहले ऑप्शन को आप चूज कीजिए। इसके बाद हम चलते हैं जो Research Methodology है उसके क्वेश्चन पे। तो पहला है Research Methodology का मतलब इक्यावन number question, parenthetical referencing is also known as end note referencing, foot note या इन टेक्स्ट या टाइटल। ये पैरेंथेटिकल रेफरेंसिंग क्या है? तो ये है आपका इन टेक्स्ट रेफरेंसिंग, ठीक है। अगला क्वेश्चन है which of the following is not considerable scope of violation of research ethics, data interpretation, problem formulation, reporting of result, using research tools prepared by other. देखिए जब ये क्वेश्चन हम बोल रहे हो तो आप हिंदी में अगर नहीं समझ पा रहे हैं तो इसको बगल में देखते चलिएगा। तो इसमें जो ऑप्शन आपका सही होगा वो है प्रॉब्लम फार्मुलेशन, ठीक है। Which of the following statement is always true in the case of a test prepared by a researcher. पहला ऑप्शन है if a test is relatable it is valid. दूसरा if a test is reliable it is objective. If a test is valid and reliable दोनों, ठीक है, it is is usable. If a test is valid it is reliable. तो तिरेपन का डी ऑप्शन जो है ये सही होगा, ठीक है, इसमें जो है ये ट्रू है। अगला क्वेश्चन है fifty four, which of the following is an unethical unethical practice in research? Avoiding duplications, avoiding manipulation, avoiding plagiarism, avoiding reliable information. तो इसमें जो अवॉइडिंग रिलायबल इंफॉर्मेशन है ये जो है अनएथिकल प्रैक्टिस है, ठीक है, अनएथिकल है। अगला question fifty five number, which of the following is the least vulnerable to research ethics. तो रिसर्च एथिक्स में लीस्ट वल्नरेबल है। देखिए Research Methodology के कुछ क्वेश्चन जो है हर सब्जेक्ट से कोलैब होंगे, लेकिन जो साइंस के सब्जेक्ट्स होते हैं उसमें कुछ क्वेश्चन अलग से रहते हैं। तो पचपन नंबर का जो क्वेश्चन है इसका डी ऑप्शन सही होगा, reporting of research result and their in implications. अगला question, on conducting an experiment repeatedly under the same condition the outcomes are similar every time, thus the research will be authentic, objective, reliable, valid. मतलब कि जब एक प्रयोग को बार बार करने पर परिणाम हर बार समान ही आ रहा हो तो इस प्रकार का शोध क्या होगा? तो ये होगा आपका रिलायबल, मतलब कि उद्देश्य, ठीक है। अगला question, the researcher intended to collect data from two hundred location but due to less lesser time lesser time मतलब कम टाइम की वजह से and some other reason he was able to collect data from only one eighty five location. तो सी या he completes the remaining fifteen data points on her his following the trends of collected data. This is a case of, ये डाटा कंप्लीशन या फिर फैब्रिकेशन या फैल्सिफिकेशन या प्लेगरिज्म, इसको आप क्या कहेंगे? तो इसे कहा जाता है फॉल्सिफिकेशन, ठीक है, सी ऑप्शन ये सही होगा इसमें, फॉल्सिफिकेशन इसको कहेंगे, ठीक है, मिथ्याकरण इसको कहते हैं। अगला क्वेश्चन है fifty eight, the length of international standard book number I C I S B N meant for digital unique numeric commercial machine readable identification number for monograph publication is. तो इसमें संख्या की लंबाई क्या है? जो संख्या की लंबाई है वो है बारह, ठीक है, बी ऑप्शन इसमें सही है।
अगला क्वेश्चन है fifty nine, in which the following scale variable can not be ranked, inter interval scale, nominal scale, ordinal scale या रेशियो स्केल। इसमें से कौन सा ऑप्शन सही है? तो ऑर्डिनल स्केल जो है ये ऑप्शन आपका सही है, सी वाला। ठीक है। साठ क्वेश्चन है, which of the following is not a cardinal sin of the research conduct, duplication, extrapolation या फॉल्सिफिकेशन या मैनिपुलेशन। तो इसमें जो एक्स्ट्रापोलेशन है यही जो है ऑप्शन आपका सही होगा। It is not a cardinal sin of the research conduct, यह शोध आचरण का मुख्य पाप नहीं है। ठीक है। अब अगला क्वेश्चन है the ethically reflective practitioner, मतलब कि नैतिक रूप से चिंतनशील जो व्यवसायी है वो कौन होगा? Engage in research on ethics, is particularly bound by rules and standards, thinks critically about the standard of research and code of conduct and behaviour as a researcher, waste a lot of time just thinking. तो इनमें से कौन होगा? इसमें सी ऑप्शन सही होगा, think critically about the standard of research and code of conduct and behaviour as a researcher. ठीक है। अगला क्वेश्चन हम देखेंगे, what are the core elements of a dissertations. अब इसमें जो कोर एलिमेंट है मतलब शोध प्रबंध के मूल तत्व क्या हैं, तो ये दिए गए हैं कॉमा करके कुछ, आप इसको देख लीजिए। इसमें जो ऑप्शन आपका सही होगा वो सी ऑप्शन सही है, मतलब introduction, literature review, research methodology, result, discussion and conclusion, यही जो है मेन चीज़ है। सिक्सटी थ्री नंबर क्वेश्चन है, while conducting research duly approved by institutional ethics and review board, two participants object answering which they consider to be two personal questions and they want to cease participating in the experiment. What are the responsibilities of participants in this case? तो इस केस में जो पार्टिसिपेंट है उनकी जिम्मेदारियां इनमें से ऑप्शन दिए गए हैं कौन सी होती है। सिक्सटी थ्री में आपका ये ए वाला होगा, the participants have no responsibility, they can leave at any time. ठीक है, ये ऑप्शन आपका सही होगा। थोड़ा सा आप पॉज करके पढ़ सकते हैं आराम से। ठीक है, वीडियो एक घंटे का ना हो जाए इसलिए हमें थोड़ा जल्दी करना पड़ेगा। The research that deals with gaining family with a phenomenon giving new insights is called descriptive, diagnostic, empirical, exploratory. तो इसमें से जो एक्सप्लोरेटरी है मतलब कि खोजपूर्ण, ये ऑप्शन सही होगा। ये शोध जो नई अंतर्दृष्टि देने वाली घटना के साथ प्राप्त करने से संबंधित है वो है। अगला क्वेश्चन है इसमें, the principle wherein participants should be told about the research to enable participation is called. तो डी कॉन्सिलमेंट है, इन्फॉर्म्ड कंसेंट है, पार्टिसिपेंट डिसीजन मेकिंग है, रिवेलेशन मैनेजमेंट है। इसमें से सिर्फ एक ऑप्शन आपका बी वाला ही सही है, इन्फॉर्म्ड कंसेंट। ठीक है।
अगला क्वेश्चन है सिक्सटी फाइव। आप सारे क्वेश्चन जहाँ तक है कुछ लॉन्ग मिलेंगे तो ध्यान दीजिएगा। इसमें सिक्सटी फाइव में फॉलोइंग स्टेटमेंट कौन सा सही है वही आपको देखना है। तो सभी स्टेटमेंट को आपको पढ़ना पड़ेगा अच्छे से, लेकिन आप इसको पॉज करके पढ़िए, ठीक है। सभी स्टेटमेंट को आप पॉज करके पढ़िए, वीडियो को पॉज कर दीजिए, अब इसको आप पढ़ लीजिए। हम आपको बताते हैं कि इसमें ऑप्शन आपका कौन सही होगा। सिक्सटी सिक्स में आपका ऑप्शन सही होगा डी वाला, ठीक है, डी ऑप्शन इसमें सही होगा। आप डी वाला ऑप्शन इसे देख सकते हैं। In one way ANOVA the total sum of square comprises two main scores sources of variance within group variance and between group variance. Each has its own number of degree of freedom. और इसको हिंदी में भी आप देखना चाहें तो देख सकते हैं। हम इसको थोड़ा सा जूम आउट कर देते हैं, ये देख लीजिए। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन है sixty six, sixty six number question पे चलते हैं। ये क्वेश्चन क्या कहता है, a hermeneutic approach to qualitative research involves. इसमें ऑप्शन आपका सही होगा B, attending to the meaning of particular phenomena for those who experience them. ठीक है, बी ऑप्शन इसमें आपका सही होगा। Sixty eight number question, a significant position correlation zero point six two between number of cars owned and satisfaction in life reveals. और इसमें जो सही ऑप्शन होगा वो ए है, that owning cars makes people more satisfied with their life. अगला क्वेश्चन है sixty nine, a researcher conduct an experiment using a control group containing eight subjects and an experimental group containing eight subjects. How many degree of freedom are there in this experimental design? तो डिग्री ऑफ फ्रीडम को आप अच्छे से समझें, ये यहाँ पर कौन सा ऑप्शन सही होगा। तो यहाँ पर जो ऑप्शन आपका सही है वो बी है, फोर्टीन। ठीक है, फोर्टीन यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन है। इसमें कहा गया है कि एक शोधकर्ता एक नियंत्रण समूह का उपयोग करके एक प्रयोग करता है जिसमें आठ विषय होते हैं और एक प्रयोगात्मक समूह जिसमें आठ विषय होते हैं। इस प्रायोगिक डिजाइन में कितनी डिग्री स्वतंत्रता है, तो यहाँ पर फोर्टीन है। ठीक है, अब अगला क्वेश्चन है, a researcher conducts a t test and obtain as p value of point zero zero one two. Which of the following is an appropriate conclusion on the basis of the information provided? A ninety-five percent confidence interval for the difference between the mean will not include the object difference. A ninety-nine percent confidence interval for the difference between the means will include the object difference and the effect size will be large, या फिर the result is significant. तो ऑप्शन इसमें ए वाला सही है, ए ninety-five percent confidence मतलब कि साधनों के बीच अंतर के लिए पंचानवे परसेंट विश्वास अंतराल में मनाया गया अंतर शामिल नहीं होगा।
अगला क्वेश्चन है the amount of descriptive uncertainty और change variation associated with satisfactory statement and observation refers to. तो descriptive error, measurement error, random या रैंडम वेरिएशन, रैंडम एरर या रैंडम वेरिएशन। तो इसमें जो है सी ऑप्शन या सही है, रैंडम एरर होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है seventy two, which of the following statement about inferential statistics is not true. It shows that random process could have produced result as extreme as those obtained in a given piece of research. It draws upon information from sample data. It draws upon knowledge of how random processes behave. It makes statements about samples based on observing population. तो ऑप्शन सेवेंटी टू का सही होगा D, it makes statements about sample based on observing population. अगला seventy three, if a student has an I Q of ninety, how many standard deviation units is this away from the mean? Note that I Q has mean of hundred and standard deviation of fifteen. इसको सॉल्व करना पड़ेगा, बायोस्टैटिक का क्वेश्चन है आपका, तो आप इसे सॉल्व कीजिएगा, थोड़ा पॉज कर लीजिएगा तब आप सॉल्व कर सकते हैं। स्टैंडर्ड डेविएशन का आप, आप फार्मूला लगाइए जो फार्मूला है, तो इसमें ऑप्शन जो आपका सही होगा वो आंसर आपका ए सही होगा, जीरो पॉइंट सिक्स सेवन, ठीक है। अब अगला क्वेश्चन है which of the following is always true of the sampling distribution of the mean. देख सकते हैं आप किस प्रकार की Research Methodology आती है इन्वायरमेंट साइंस के साथ, ठीक है। तो आप Research Methodology अच्छे से पढ़ें क्योंकि ये आपको ले डूबेगा। अब यहाँ पर ऑप्शन है it is a hypothetical distribution, it is an observed distribution of scores, it will tend to be normally distributed with the standard deviation equally to population standard deviation, ठीक है। The mean will be estimated by the standard error. अब यहाँ पर जो ए वाला ऑप्शन है यही सही होगा, it is the hypothetical distribution, ठीक है, यह एक काल्पनिक वितरण है। अब अगला क्वेश्चन है the spread of scores across level of variable refers to. यहाँ पर सहप्रसरण है, वितरण है, रेंज है, विचरण है, मतलब कोवेरियंस, डिस्ट्रीब्यूशन, रेंज, वेरिएंस, ठीक है। अब ये देखिए सभी क्वेश्चन बायोस्टैटिक के ही हैं, ठीक है। अब इसमें जो ऑप्शन आपका सही होगा वो है बी, डिस्ट्रीब्यूशन, ठीक है, वितरण। अगला क्वेश्चन है six seventy six, a measure reflecting distinct categories that have different names but the categories are not numerically related to one another refers to a nominal measure, a ratio measure, scale measure and ordinal measure. तो सेवेंटी सिक्स का ऑप्शन आपका ये ए सही होगा, और नॉमिनल मेजर, ठीक है, और नॉमिनल मेजर। अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। अगला क्वेश्चन है root means square deviate could be used as another name for. तो इसका जो अनदर नेम होता है वो होता है आपका स्टैंडर्ड डेविएशन, ठीक है। स्टैंडर्ड डेविएशन सबसे जैसे कि थोड़ा सा हार्ड हो जाता है, अर्थमेटिक मीन वगैरह जब आप पढ़ेंगे उसके बाद स्टैंडर्ड डेविएशन वगैरह भी आता है, ठीक है। तो इसका इसके लिए आपको थोड़ा सा जो पढ़े होंगे उनको समझ में आएगा। हम यहाँ पर सॉल्व नहीं करा रहे हैं, हम बता दे रहे हैं आपको पहले से, क्योंकि सॉल्व कराना होता तो हम सौ क्वेश्चन क्यों लिखते।
अगर सौ क्वेश्चन सॉल्व कराने लगो तो पूरा दिन बीत जाएगा, ठीक है। तो इतना देर तो कोई आप वीडियो भी नहीं देखेगा यहाँ पर, इसीलिए ऐसे क्वेश्चन आपको कराए जा रहे हैं। आप चाहे जितने समय में पॉज करके करें, चाहे जैसे करें, ये आपके एग्जाम जब आपका करीब हो तब के लिए है, जो कि इंस्टेंट आपको देखनी होती है वीडियो, या फिर जब आप previous year question paper solve करते हैं तब। तो अब है सेवेंटी एट नंबर क्वेश्चन, ठीक है। सेवेंटी एट नंबर क्वेश्चन में कहा जा रहा है कि if scores on a variable are normally distributed which of the following statement is not true. तो जब भी वेरिएबल का स्कोर नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट होता है तो वहाँ पर जो है सभी स्कोर वेरिएबल्स के ये इक्वल फ्रीक्वेंसी में होते हैं, इक्वल फ्रीक्वेंसी में ऑब्जर्व किए जाते हैं। मतलब इसका कि सेवेंटी एट का ए ऑप्शन सही होगा, ठीक है। आप ए ऑप्शन को चूज कर सकते हैं सेवेंटी एट का, ठीक है। सेवेंटी नाइन है कि if x is a variable which of the following is not measured in the same unit as x. जब x variable है तो तो यहाँ पर आप अगर चार ऑप्शन देखेंगे तो यहाँ पर वेरिएंस ऑफ एक्स ये ऑप्शन आपका सही मिलेगा, ठीक है। अब a researcher conduct a study to find out how many times people had visited a doctor in the previous year. Five people participated in the study and the number of visit they had made were two, five, seven, four and two. Which of the following statement is true? तो अब इसको जब आप निकालेंगे बायोस्टैटिक्स के थ्रू तो यहाँ पर ऑप्शन आपका सी सही होगा, ठीक है। The median number is of visit is four, ठीक है। ये मीडियन ही पूछा जा रहा है, मतलब मीन मीडियन मोड आप पढ़े होंगे, ठीक है। अब अगला क्वेश्चन है the split half method is used as a test of. तो स्प्लिट हाफ मेथड जो है इसका प्रयोग आ, किस परीक्षण के रूप में किया जाता है? अब इसका जो आंसर होगा वो है इंटरनल रिलेबिलिटी, ठीक है, इंटरनल रिलायबिलिटी, ये ऑप्शन आपका सही है, बाहरी वैधता। अगला क्वेश्चन है the difference between measures and indicators. Measures and indicators के बीच में जो डिफरेंस होता है वो क्या है? तो ये ऑप्शन दिया गया है, चार ऑप्शन, इसमें से एक सही है। तो जो सी ऑप्शन है measures are unambiguous quantities whereas indicators are devised from common sense understanding. और अगला क्वेश्चन है what is self plagiarism. Self plagiarism क्या है, मतलब आत्म साहित्यिक चोरी क्या है? तो ये क्वेश्चन आपको, ये उस टाइप का क्वेश्चन है कि ये सभी सब्जेक्ट में मैच कर सकता है, लेकिन जो ऊपर बायोस्टैटिक था वो सभी में मैच नहीं करेगा। तो तिरासी का जो ऑप्शन आपका बी है वो सही है। Lifting material that you have previously written and pass it off as own work, ठीक है, जिसे आपने पहले लिखा है और इसे अपने काम के रूप में पास कर दिया है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है which of the following statement about plagiarism is most accurate. <clears throat> तो जब आप इसको पढ़ेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। इसमें जो आपका ए है क्वेश्चन, ए ऑप्शन है वही सही है। Any suggestions that we have written that another actually wrote is normally wrong. कोई भी सुझाव जो हमने लिखा है वो वास्तव में दूसरे ने लिखा है, वह नैतिक रूप से गलत है। वैसे भी एक साहित्य समीक्षा का पूरा बिंदु यह दिखाना है कि हमने क्या पढ़ा है और हमने इसके बारे में क्या सोचा है। तो ए ऑप्शन यहाँ पर सही है। अगला क्वेश्चन है eighty five, to read critically means, समीक्षा पूर्वक पढ़ने के लिए इसका अर्थ क्या है? टू रीड क्रिटिकली इस पॉइंट का अर्थ क्या है, इसका मीन क्या है? तो इसमें जो इसका मीन है वो है evaluating evaluating what you read in terms of your own research question, मतलब अपने स्वयं के शोध प्रश्नों के संदर्भ में आपने जो पढ़ा है उसका मूल्यांकन करना। ठीक है। Internal validity refers to, internal validity refers to मतलब आंतरिक वैधता का तात्पर्य क्या है? तो यहाँ पर जो चार ऑप्शन दिए गए हैं, डी वाला इसमें सही है, whether or not there is really really causal relationship between two variable, मतलब दो चर के बीच वास्तव में एक कारण संबंध है या नहीं, यही जो है आंतरिक वैधता का तात्पर्य है। If a study is reliable this means that, मतलब यदि कोई अध्ययन विश्वसनीय है तो इसका अर्थ क्या है, या इसका अर्थ है जो ऑप्शन दिए गए हैं इसमें इसका अर्थ है the measures devised for concepts are stable on different occasion, मतलब निष्कर्ष अवधारणा जो है, अवधारणाओं के लिए तैयार किए गए उपाय विभिन्न अवसरों पर स्थित होते हैं। अगला क्वेश्चन है इकोलॉजिकली फैलेसी मतलब भ्रांति रिफर्स टू, इकोलॉजिकली भ्रांति का क्या अर्थ है? तो इसका अर्थ होता है the error of making inferences about individual behaviour from aggregate data, तो मतलब समय समग्र डाटा से समग्र डाटा से व्यक्तिगत व्यवहार के बारे में अनुमान लगाने की त्रुटि जो है यही इकोलॉजिकल फैलासी है, भ्रांति है। एट्टी नाइन क्वेश्चन है the secondary analysis of official statistics has been seen as an unobtrusive method because, अब यहाँ पर क्यों होता है? तो ये जो ऑप्शन है सी वाला ये सही है, the researcher is removed from the social settings that they are investigating, मतलब कि शोधकर्ता को उन सामाजिक सेटिंग से हटा दिया जाता है जिनकी वे जांच कर रहे हैं। ये आधिकारिक आंकड़ों के द्वितीयक विश्लेषण को एक विनीत विधि के रूप में देखा जा रहा है। Settings, the P level at zero point zero one increases the chances of making a type one error, type two error, type three error या टाइप फोर एरर। तो इसमें से क्या हो सकता है? तो ये बी वाला जो ऑप्शन है वो सही है, टाइप टू एरर। ठीक है, पी स्तर को जीरो पॉइंट जीरो वन पर सेट करने से मेकिंग बनने की संभावना बढ़ जाती है। ठीक है, पी स्तर को zero point one zero point zero one पर सेट करने से टाइप टू एरर बनने की संभावना बढ़ जाती है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है a test of statistical significance indicates how confident the researcher is about.
जो रिसर्चर कॉन्फिडेंट होगा वो कैसे, तो ऑप्शन जो है वो ए वाला सही है, generalizing their findings from the sample to the population, मतलब नमूने से आबादी के लिए अपने निष्कर्षों को सामान्य बनाना। अगला क्वेश्चन है, a spurious relationship between two variables refers to a relationship that appears to be true because each variable is related to the third one, मतलब यहाँ पर ए ऑप्शन ही आपका सही हो गया। ठीक है, तो यहाँ पर ए ऑप्शन सही है। अब अगला क्वेश्चन है, the test that is used to access the relationship between two ordinal variables, chi square, Cramer's V या आपका फाई है या स्पैमन्स रो है। ठीक है, इसमें से जो ऑप्शन आपका सही है वो है D, Spearman's rho. In bivariate analysis the function of a contingency table is to, इसमें ऑप्शन है A compare the result one might get from various statistical test, तो बी है list the different levels of p value for test of significance, तो सी है show the result one would expect to find by chance, D summarize the frequencies of two variables so that they can be compared. ये डी वाला ऑप्शन ही आपका सही होगा। ठीक है, डी ऑप्शन यहाँ पर सही है। अगला क्वेश्चन नाइन्टी फाइव है, what is an outlier in statistical term, तो इसमें जो नाइन्टी फाइव में सी ऑप्शन है वो आपका सही है, an extreme value at either end of a distribution, मतलब एक प्रकार का चर जिसे परिमाणित नहीं किया जा सकता है। नाइन्टी सिक्स है, what is the difference between interval या ratio categories. Ninety six number question है, what is the difference between interval या रेशियो एंड ऑर्डिनल वेरिएबल। ठीक है, तो मतलब अंतराल अनुपात और क्रमिक चर के बीच क्या अंतर है, तो इनके बीच जो अंतर है मतलब कि श्रेणियों के बीच की दूरी अंतराल अनुपात अंतराल या अनुपात डेटा के सीमा के बराबर है, मतलब the distance between categories is equal across the range of interval ratio data. आप डी ऑप्शन चूज कर सकते हैं। नाइन्टी सेवन नंबर क्वेश्चन है आपका, the term triangulation is closely related to, जो त्रिकोण शब्द है उसका सबसे निकट संबंध किससे है, तो यहाँ पर चार ऑप्शन जो दिए गए हैं उसमें सबसे निकट संबंध बी ऑप्शन से है, cross checking the result found by different research strategies. And ninety eight question है, in mixed method research quantitative and qualitative findings should be, तो content separate section, well integrated, listed in order of importance, shown fully in appendices. तो यहाँ पर बी ऑप्शन जो है वो सही है, वेल इंटीग्रेटेड। ठीक है, क्या है, वेल इंटीग्रेटेड। अगला question ninety nine, the term impact factor I F refers to, तो इम्पैक्ट फैक्टर ये किसको, इसका अर्थ क्या है इम्पैक्ट फैक्टर का, तो इसका विशेष अर्थ जो है वो है कि विशेष वर्ष में प्रत्येक प्रकाशित लेख के लिए प्राप्त उदाहरणों उदाहरणों की औसत संख्या, मतलब कि average number of citations received from for each published article in the particular year. A option सही है। ठीक है, Hundred number question and last question is what is rhetoric, और इसका सी ऑप्शन सही है, the attempt to persuade और convince an audience often through writing, मतलब कि मतलब अक्सर लेखन के माध्यम से दर्शकों को मनाने या मनाने का प्रयास जो है ये बयानबाजी है। ठीक है, अब ये सौ क्वेश्चन पूरे थे, क्वेश्चंस को आंसर आपके बताए गए। ये जो है आप अगर पीडीएफ नहीं लेना चाहते हैं तो आपके लिए ये बहुत काम का है, अदरवाइज आप पीडीएफ अगर लेना चाहते हैं तो आप वीडियो छोड़ के पीडीएफ ही ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, उसको आराम से आप पढ़ सकते हैं। नहीं तो आप इस वीडियो को भी देख सकते हैं, इसमें हमने सिर्फ आंसर ही बताया है, जो कि अगर क्वेश्चन आता है तो आप तुरंत आंसर दे सकते हैं। तो ऐसे ही अगले सब्जेक्ट्स के ऊपर हम लाएंगे वीडियो। तब तक के लिए धन्यवाद। अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आपको यहाँ पर पीएचडी की नोटिफिकेशन भी बराबर मिलती रहती हैं। Thank you so much.